हेलो फ्रेंज आज हम सीखने वाले हैं उन्नो उन्नो दुनिया भर में खेले जाने वाला सबसे पॉपुलर गेम है उन्नो कार्ड गेम इंडिया, अमेरिका, कैनेडा और आस्ट्रिला में काफी पॉपुलर है उन्नो गेम खेलने के लिए मिनमब दो प्लेयर चाहिए लेकिन जितने जादा प्लेयर्स होते हैं उत्ता जादा मजा आता है उन्नो की डाइक में टोटल 112 कार्ड होते हैं जो तीन तरह के होते हैं नंबर कार्डs, 0 to 9, एक्शन कार्डs and वाइल कार्ड बैसे wild और action card को हम special cards भी कहते हैं Uno card में 4 तरह के colors होते हैं Red, Yellow, Green and Blue और हर color के total 25 cards होते हैं Objective Uno card में player को जीतने के लिए अपने हाथ के सारे पत्ते खतम करने होते हैं I mean you have to finish all cards from your hand आईये समझते हैं card options को सबसे पहला है skip card अगर कोई player ये card चलता है तो उसके अगले next player की chance skip हो जाएगी और वो कोई भी पता fake नहीं पाएगा Second number होता है reverse card ये turn लेने की direction को उल्टा कर देता है यानि अगर game clock wise direction में खेल रही है और किसी player ने reverse card डाला तो उसके बाद game की direction anti clock wise हो जाएगी और ये वाइसे वर्सा त्री से नंबर पर है draw two card इस card को खेलने पर next player को compulsory discard pile में से दो card उठा कर अपने pass रखने पड़ेंगे और उसका 10 भी skip हो जाएगा उसके बाद आता है wild card आप इस card को खेल कर अपने game का color change कर सकते है red, yellow, green या blue कोई भी इसके बाद आता है wild draw four card इसके बाद आता है wild draw four card ये सबसे strong card होता है ये card जब भी आप खेलते हैं तो आप color भी change कर सकते हैं और साथ ही आपके अगले player को 4 card भी उठाने पड़ते हैं और उसका turn भी skip हो जाएगा आईए समझते हैं game play को game start करने के लिए उनों card की deck को shuffle करके हम सारे ही players को साथ साथ cards पाटेंगे और बागी के बचे हुए card table के center में रखते हैंगे ये जो center में रखे card है इसे draw pile भी कहते हैं draw pile में से सबसे जो first card top का है उसको हम side में open करके रखेंगे इसको discard pile कहते हैं अब यहां matching के तीन options होते हैं पहला card का color जैसे की red, blue, yellow या green for example अगर आपके discard pile के top card का color red है और आपके पस कोई भी red color का card है तो आप उससे match करके अपना पता fake सकते हैं second number पर आता है card का number जैसे की 1, 2, 3, 4 for example अगर आपके discard pile के top card का number 8 है और आपके पास भी 8 number का कोई भी card है तो आप उसे match कर सकते हैं तीसे नबर पर आता है type of the card for example अगर आपके पास कोई reverse card है जैसे अगर आप वीडियो में देख रहे हैं और discard pile का top card भी reverse card है तो आप type of the card से match कर सकते हैं आपका done आने पर आपको matching card को discard करेंगे और open करे हुए card pile में सबसे उपर रख देंगे सारे ही player 1 by 1 turn लेंगे और अपना card play करेंगे match करेंगे based on the rules जो मैंने अभी आपको बताए जब भी किसी player का turn आई अगर उसके पास कोई भी matching card नहीं है तो उसको draw pile में से एक card उठा कर अपने पास रखना होगा और अगर ये उठाया हुआ card open रखी हुए card pile के top card से match करता है जैसे number, color या pattern से then player can play that card और अगर ये card while card होता है तो वो game का color भी change कर सकता है जिसके हाथ के सारे card सबसे पहले खतम हो जाएंगे वो player cheat जाएगा I hope आपको game समझ आ रही है अब समझते हैं सबसे important rule that is called last card rule जब भी card discard करने पर अगर player के पास सिर्फ एक card बसता है तो player को जोड से बोलना है उनो लेकिन अगर आप ये बोलने में देरी कर देते हैं या भूल जाते हैं और अगर किसी और player ने ये notice कर लिया और पहले उनो बोल दिया तो आपको draw pile में से दो card उठाने पड़ेंगे जिसके हाथ के सारे cards सबसे पहले खतम हो जाएंगे वो player जीत जाएगा I hope you like the video ऐसे ही और interesting game सीखने के लिए हमारे channel को अभी subscribe करें मिलते हैं एक और नई video series के साथ तब तक के लिए keep playing उनो take care, bye bye